नमस्कार दोस्तों, Anuradha kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ gajar ki recipe. तो gajar का barfi, gajar k halwa हर किसी ने खाया होगा, लेकिन आज जो मैं लेके आई हूँ ये सब अलग है, बिल्कुल यूनिक है और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाता है। अगर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए लिया है मैंने gajar. gajar वज़न में ढाई सौ ग्राम है और मैंने इसको धो के अच्छे से साफ़ कर लिया और इसको छोटे छोटे चॉप कर लिया है। अब इसके पेस्ट बना लेंगे। तो इसके लिए लिया है मैंने मिक्सर जार। अब उसको फाइन पीस के बिल्कुल पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो मैंने इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया है, देख सकते हैं। तो दिखाती हूँ, बिल्कुल पेस्ट होना चाहिए, दानादार नहीं होना चाहिए। तो पेस्ट बना लिया। अब इसके लिए लिया है मैंने कढ़ाई। कढ़ाई को गर्म होने देंगे, अच्छे से गर्म हो गया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच घी, और घी अच्छे से जब गर्म हो जाए तब इसमें डाल देंगे जो gajar का पेस्ट बना के रखे हैं। और जैसे हम हलवा के लिए gajar को भूनते हैं उसी तरह इसको भी भून लेंगे। तो इसको gajar को अच्छे से भून लेंगे। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसको भूनते हुए दो, दो से तीन मिनट हो गया और कलर भी चेंज होने लगा है। और एक ख़ास बात फ्रेंड्स, जब हम gajar का पेस्ट बनाएंगे उस टाइम अगर gajar फाइन पेस्ट नहीं बन रहा तो उस जगह दो चम्मच दूध डाल के उसका पेस्ट अच्छे से बना लेंगे। तो मैंने भून के तैयार कर लिया है gajar, जैसे हलवा के लिए भूनते हैं उसी तरह। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कप दूध। तो मैं एक कप दूध ले रही हूँ इसमें, और अब इसको अच्छे से फिर दूध के साथ पका लेंगे। तो मैंने एक कप दूध लिया है, इसमें आधा कप सूजी। आप कोई भी बर्तन या कोई भी कोई सेट कर लें, जैसे कि ये एक कप दूध लिया तो उसमें आधा कप सूजी। उसी तरह आप अपने हिसाब से कोई भी बर्तन या कोई भी मेजरिंग सेट करके लें। तो मैंने सूजी को अच्छे से मिक्स कर लिया और सूजी के साथ में इसको पकाते हुए पाँच मिनट हो गया। और देख सकते हैं सारे दूध को अब्जॉर्ब कर लिया और अच्छे से एक बेटर बन के तैयार हो गया है। अब इसे पकाना नहीं है। अब इसे एक बड़े से प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए और ये हाथ से टच कर सके। तो इधर इसे साइड में रख देती हूँ और रसगुल्ले के लिए चाशनी बना लेंगे। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने लिया है एक एक भगोना, उसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप चीनी, क्योंकि मैंने आधा कप सूजी यूज किया है तो आधा कप ही चीनी, और साथ में डाल दिया आधा कप पानी। तो जितना चीनी उतना ही पानी, दोनों का क्वांटिटी इक्वल होना चाहिए। तो चीनी इधर घुल गया है और देखिए मेल्ट भी हो गया। अब इसे तब तक पकाना जब तक ये चिपचिपा ना हो। तो मैं इसे चेक कर लेती हूँ। तो चिप चाशनी चिपचिपे हो गया है। अब इसे गैस को इसी स्टेज पे गैस को ऑफ कर देती हूँ। तो चाशनी बनके तैयार हो गया। अब इसे साइड में रख देंगे और इधर रसगुल्ले के लिए स्टफिंग बना के तैयार कर लेंगे। तो स्टफिंग के लिए मैं इस ले रही हूँ दो चम्मच मिल्क पाउडर। आप इसके जगह मावा भी यूज कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच मिल्क पाउडर में एक चम्मच मलाई, वो फ्रेश मलाई है, सुबह की मलाई। अब इसे मिक्स कर लेंगे। तो उतना ही डालना है जे कि ये गूंद के तैयार हो जाए। और इसमें स्वाद के लिए डाल रही हूँ थोड़ा सा चीनी, तो एक चौथाई चम्मच से भी कम चीनी मिठास के लिए। अब इसका मैं चम्मच हटा के साइड हाथ से गूंद के तैयार कर लेती हूँ और इसका एक डोर बना के साइड में रख देती हूँ ताकि ये सेट हो जाए। स्टफिंग फूल के तैयार हो गया और देख सकता हूँ उस टाइम कितना गीला था। अब थोड़ा सा हाथ में घी लगा लिया और छोटे छोटे बॉल इसका बना के तैयार कर लेंगे। तो इसका दस से बारह बॉल बना के तैयार करेंगे। तो इस जगह आप घर का मावा हो या मार्केट का मावा, कोई भी मावा इसे यूज कर सकते हैं। तो इसका मैंने दस से बारह बॉल बना के तैयार कर लिया। अब इसे साइड में रख दिए और इसे एक, एक प्लेट में लेके मसलते हुए ये तैयार कर लेना है। जैसे कि हम गुलाब जामुन के लिए ये सूजी वाला गुलाब जामुन बनाते हैं तो उसका डोर कैसे मसल मसल के तैयार करते हैं, उतना ही इसको सॉफ्ट गूंद के तैयार कर लेना। जब तब तक मसलना है जब तक कि ये घी रिलीज ना होने लगे और ये बिल्कुल चिकना ना हो जाए। तो इसको मसलते हुए चार से पाँच मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं ये कितना सॉफ्ट और कितना चिकना हो गया और घी भी लगने लगा है, तो बिल्कुल परफेक्ट बन गया है। अब इसे एक छोटा सा बॉल ले लेती हूँ नींबू साइज का, नींबू आकार का, तो उसे चिपटा कर देंगे और इसमें अब मैं जो स्टफिंग बना के रखी हूँ वो फिल कर देंगे। तो आप चाहे तो बिना स्टफिंग का भी बना सकते हैं और या तो आप स्टफिंग, तो एक बार अगर इस तरह के स्टफिंग वाला बना के खाएंगे फ्रेंड्स, यकीन मानिए बहुत ही स्वादिष्ट मिठाई बन के तैयार हो जाता है। तो मैंने इसे पेड़े के शेप्स में बना लिया। आप कोई भी मन आप कोई भी शेप्स दे सकते हैं, या जैसे आप छेना बनाते हैं उस तरह का, या रसगुल्ले जैसा गोल, तो आप अपने मनपसंद का शेप्स दे के बना सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैंने एक बार में आठ पेड़े बना के तैयार कर लिया और इधर तलने के लिए मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है। कढ़ाई गर्म हो गया। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो सौ ग्राम घी। आप इस जगह तलने के लिए तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी का तला हुआ मिठाई टेस्ट में दुगुनी होती है। और इधर घी भी गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ सारे पेड़े। तो तलते समय खास ध्यान रखें फ्रेंड्स कि तेल मीडियम गर्म हो, जैसे गुलाब जामुन के लिए मीडियम गर्म होना चाहिए वैसे ही इसका भी गर्म हो, ना तो हाई या ना ही लो। हाई रहेगा तो फट जाएगा और बिल्कुल अंदर कच्चा रहेगा। तो इसको लो फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे सारे। तो देख सकते हैं एक तीन से चार मिनट हो गया। अब इसे मैं एक चम्मच से पलट देती हूँ। तो इसे एक एक करके पलट लेंगे और दूसरी तरफ भी इसे तीन से चार मिनट तक फ्राई करने देंगे। तो कुल मिला के आठ से दस मिनट में ये फ्राई हो जाएगा। और अब इसे देख सकते हैं तलते समय कितना फूल गया और बिल्कुल गुलाब जामुन से भी स्वादिष्ट मिठाई बनके तैयार हो गया है फ्रेंड्स। और यकीन मानिए आप इस रेसिपी को एक बार बनाकर खाएंगे तो ये आप खुद पर यकीन नहीं होगा कि गाजर से भी इतना स्वादिष्ट मिठाई बनके तैयार होता है। तो इधर दोनों तरफ फ्राई हो गया, मैं इसे निकाल देती हूँ और गर्मा गर्म इसी चाशनी में डाल देती हूँ। तो जैसे गुलाब जामुन के डाल के दस मिनट छोड़ देते हैं ताकि इसमें चाशनी अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाए, ताकि स्पंज और बिल्कुल रसीला जो रसगुल्ला बन के तैयार हो जाए। तो दिखाती हूँ फ्रेंड्स कितना स्पंज और कितना रस भरा रसगुल्ला बन के तैयार हो गया है। और मैं इसको काट के दिखाती हूँ, अंदर तक जो मैंने स्टफिंग भरा है वो भी बिल्कुल स्वा परफेक्ट है। और आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, खुद पर यकीन नहीं होगा फ्रेंड्स कि आपने इसे गाजर से बनाया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना स्पंज और कितना रस भरे रसगुल्ला बनके तैयार हो गया है। तो आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और यकीन नहीं होगा कि आपने खुद भी इतना स्वादिष्ट मिठाई सिर्फ गाजर से बना के तैयार किया, और वो भी बहुत कम खर्च में। आप किसी को मेहमान को भी खिलाएंगे तो वो पूछेंगे कि आपने कैसे बनाया। और अगर आज की यह रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलती हूँ नए वीडियो में नए recipe. Thank you for video watching.